नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि मिजोलास्टिन टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है मिजोलास्टिन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और मिजोलास्टिन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि मिजोलास्टिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में मिजोलास्टिन टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। मिजोलास्टिन टेबलेट एक एंटिहिस्टामिन ड्रग प्लास की दवा है, जिसका उप्योग सामाने जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षनों से राहत पाने के लिए किया जाता है। खुझली होने पर भी मिजोलास्टिन टेबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। बार लेने की सलाह देते हैं, मिजोलास्टिन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको मिजोलास्टिन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चा अब हम डिसकस करेंगे कि मिजोलास्टिन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में मिजोलास्टिन टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में मिजोलास् मिजोलास्टिन टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि मिजोलास्टिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में मिजोलास्टिन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। मिजोलास्टिन टैबलेट के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और मिजोलास्टिन टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्खता की आवश्चत होती है क्योंकि मिजोलास्टिन टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है अगर आपको मिजोलास्टिन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलर्जी है तो आपको मिजोलास्टिन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्त आपको देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आपका मिजोलास्टिन टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं